Hello, what's up guys? My name is Vinod Bahadur Thapa and today in this video we will see what is CORS error in React in Hindi. तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। सबसे पहले गाइस आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करना चाहूँगा मेरे चैनल Thapa Technical पर। बताना चाहूँगा गाइस आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा ऑसम होने वाला है, क्योंकि आज मैं आपको एक एरर के बारे में बताने जा रहा हूँ and that is your CORS। ठीक है, आपको याद होगा गाइस फाइनली हमने प्रीवियस वीडियो में जब भी हम रजिस्ट्रेशन करके रजिस्टर पे क्लिक कर रहे थे, जो भी डेटा हमने लिखा गाइस हमारा डेटाबेस पे स्टोर हो रहा था, जो कि बहुत ऑसम है। एंड फाइनली आपका जो मेन you know doubt था that is how to connect front end with back end, वो हमने कंप्लीट कर लिया। लेकिन गाइस आप में से बहुतों ने शायद अगर बाकी के वीडियोस देखे होंगे या कभी कुछ you know कोई ट्यूटोरियल पढ़ा होगा ऑनलाइन ब्लॉग में, तो आपने मैं भी शायद वहाँ पे कॉर्स करके कोई तो भी एरर देखा होगा, लेकिन मेरे वीडियो में कॉर्स करके कोई एरर नहीं आया। ठीक है, तो वो एरर मुझे क्यों नहीं आया था एंड वो एरर हमेशा आना ही चाहिए ऐसा भी कुछ नहीं है। ठीक है, मैं आपको क्लियर कट बता देता हूँ, मैंने जो वीडियो क्रिएट की एकदम परफेक्ट है, लेकिन फिर भी अगर आपको लगता है कॉर्स वाला एरर कहाँ चला गया, तो मैं आपको बताता हूँ कि हमें कॉर्स वाला एरर कब मिलता है एंड वो कब नहीं मिलता है। तो देखिए गाइस, कल के वीडियो में हमने हमारा रजिस्ट्रेशन सब कुछ कंप्लीट कर लिया था। ठीक है, एंड गाइस हमें एक एरर आ रहा था and that is four zero four page not found, जो कि एकदम सही भी है। देखो हमने क्या किया कि जब मैं फेच एपीआई को कॉल कर रहा हूँ तो मैं डायरेक्टली रूट को कॉल कर रहा हूँ, मैं कुछ स्पेसिफाई नहीं कर रहा कि हाँ मेरा ये लोकल होस्ट है, इस पर्टिकुलर लोकल होस्ट के इस रूट को कॉल करना, मैं ऐसा कुछ नहीं बोल रहा हूँ। रूट को कॉल करना मतलब क्या होता है गाइस, देखो अभी मेरा ये जो फ्रंट एंड, आप ध्यान से देखिए, मेरा फ्रंट एंड रन कर रहा है किस पोर्ट नंबर पे, थ्री थाउजेंड पे। मेरा सर्वर किस पे रन कर रहा है, फाइव थाउजेंड पे। लेकिन अगर मैं सिर्फ और सिर्फ रूट को मेंशन करता हूँ ना, तो मेरे ये जो रिएक्ट वाला जो फाइल है, ये basically sign up dot J S page है, उसको ये लगेगा कि मैं थ्री थाउजेंड बेसिकली मैं अपने फ्रंट एंड वाले पे ही ये जो रजिस्टर नाम का रूट है उसको मैं कॉल कर रहा हूँ। दैट्स वाई गाइस मुझे वो कॉर्स वाली जो पॉलिसी है वो वाला एरर नहीं आया। ठीक है, लेकिन हाँ अगर मैं आपको बताता हूँ, देखो आपको याद है जब मैं पोस्टमैन पे वर्क कर रहा था, आपको वो कॉर्स पॉलिसी वाली जो एरर कब आती है मैं आपको बताता हूँ। ठीक है, ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल है एंड इसमें ज़्यादा कुछ वो नहीं है। जब आप एक लोकल होस्ट पे वर्क कर रहे हो एंड डेटा आप दूसरे लोकल होस्ट पे शेयर करना चाहते हो, तब गाइस आपको कॉर्स वाली पॉलिसी की एरर आती है। बोलेगा कि भाई थ्री थाउजेंड पे तू वर्क कर रहा है, डेटा भेज रहा है फाइव थाउजेंड पे, ये कैसे तू कर पाएगा? तब गाइस हमें कॉर्स वाली पॉलिसी वाली जो एरर है वो आती है। अभी तो मैंने तो कुछ बोला ही नहीं ना, मैं तो थ्री थाउजेंड पे काम कर रहा हूँ, मैंने बोला थ्री थाउजेंड पे ही रहने दो, मुझे मतलब नहीं। मैंने क्या कर दी, मैंने खाली यहाँ पे प्रॉक्सी यूज़ कर दी, जिससे ये होगा कि गाइस अगर उसको ये रजिस्टर वाला नहीं मिलता है बाई चांस, तो वो देखेगा कि गाइस यहाँ पे एक सेकंड मैंने कहाँ रख दिया वो पैकेज, सॉरी not server, मेरे ये क्लाइंट वाले पे आप देखोगे यहाँ पे प्रॉक्सी मैंने रख दी है फाइव थाउजेंड, तो वो ये वाले जो रूट है वो वहाँ पे चला जाएगा। ये देखो यहाँ पे मैं चलता हूँ रजिस्टर, ये देखो मेरा रूट ये एग्जैक्टली है। तो आप में से बहुतों ने ये देखा होगा वीडियो में लोग क्या करते हैं कि इंस्टेड ऑफ सिर्फ रूट वो लोग कुछ इस तरीके से कर देते हैं, जहाँ पे पूरा का पूरा रूट ही लिख दिया कि हाँ भाई ये जो नॉन सिक्योर एचटीटीपी जो लिंक है उसमें जो लोकल होस्ट है उसमें भी जो पोर्ट नंबर फाइव थाउजेंड है उसके रजिस्टर वाले रूट पे जाके ये डेटा को पोस्ट कर दो।
हम कुछ ऐसा बोल रहे हैं। एंड जब आप इस तरीके से लिखोगे, क्योंकि हमें क्लियर कट मालूम है ना कि मेरा ये जो फ्रंट एंड है वो 3000 पे रन कर रहा है, डेटा मैं 5000 वाले पे भेज रहा हूँ, तब जाके गाइस हमारे रिएक्ट वाला फ्रंट एंड बोलेगा नहीं ये गड़बड़ है भाई, आप 3000 से 5000 वाले जो पोर्ट है वहाँ पे डेटा शेयर नहीं कर सकते। अब अगर मैं कंट्रोल एस सेव करता हूँ, एक सेकंड में आपको दिखाता हूँ, ठीक है, ध्यान से देखना। अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, नेटवर्क, नेटवर्क पे भी जाने की जरूरत नहीं, थोड़ा सा कम जूम कर देता हूँ। सेंड, देखो गाइस मैंने कुछ फील भी नहीं किया, खाली रजिस्टर पे क्लिक करते मुझे वो एरर आ गया। देखो कॉर्स पॉलिसी आप देख सकते हो यहाँ पे, देखा आपने, जूम कर देता आप लोगों के लिए, यहाँ पे पूरा इसको दिखाई देता हूँ मैं, देखिए। तो आई होप अब आपके डाउट क्लियर हो गए होंगे कि क्यों हमें कॉर्स पॉलिसी वाली एरर नहीं आई। इट डजेंट मैटर यार, क्योंकि आप खुद सोचिएगा इस हमें क्यों इतना लिखना पड़े, हमने तो डायरेक्टली हम इस तरीके से कर सकते हैं। भाई मुझे डायरेक्टली रजिस्टर वाले पे भेज दो, मतलब ये और सिंप्लीफाइड वर्जन है, पूरा रूट मेंशन करने से बेटर डायरेक्टली आप इस तरीके से लिख दो। अगर फ्रंट एंड वाले पे उसको रजिस्टर नहीं मिलता है, मैं ऑलरेडी प्रॉक्सी यूज़ कर ही रहा हूँ, वो ऑब्वियसली लोकल उस 5000 पे चला ही जाएगा, एंड वहाँ का रजिस्टर वाला जो रूट है उस पर वो अपना ये जो भी डेटा हम जो शेयर करना चाह रहे थे उसको शेयर करके डेटाबेस पे स्टोर कर देगा। तो आई होप गाइस अब आपके डाउट क्लियर हो गए होंगे व्हाट इज कॉर्स एंड ये कब एरर आपको मिलता है कब नहीं मिलता है। जब आप फ्रंट एंड पे, जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया है, ठीक है, क्योंकि फ्रंट एंड तो मेरा 3000 पे रन कर रहा है, मैंने बोला 5000 वाला ये जो रजिस्टर वाला रूट है वहाँ पे डेटा भेजो, तब आपको कोर्स आएगा, क्योंकि तब आपका गूगल क्रोम आपको बोल रहा होगा, आपका फ्रंट एंड आपको बोल रहा होगा नहीं अगर आप 3000 पे वर्क कर रहे हो तो 3000 पे ही आपको डेटा शेयर करना है। मैं आपको दूसरे किसी अनवांटेड अनसिक्योर आप बोलते हो ना जो सर्वर, वहाँ पे डेटा हम नहीं भेज सकते, तो उस रीजन से गाइस हमें ये कॉर्स पॉलिसी आती। लेकिन जब आप इस तरीके से कुछ मेंशन ही नहीं करोगे कि 5000 वाले ही पेज पे, तब गाइस फ्रंट एंड को कुछ लेना देना नहीं है, गूगल क्रोम को भी कुछ लेना देना नहीं, वो तो यही बोलेगा हाँ भाई तेरा ये जो 3000 वाला जो, एक सेकंड मैं कंट्रोल एस सेव करता हूँ, अब अगर रिफ्रेश करता हूँ इसको हटा के अब मैं देखो अब गाइस मुझे खाली 422 दिखाई दे रहा है अनप्रोसेसेबल, क्योंकि अब आपको मालूम है क्यों दिखाई दे रहा है ये, सिंपल, ठीक है। एंड इसको भी मैं क्लीन कर देता हूँ। अब मैं अगर करूंगा तो गाइस वो डेटा सक्सेसफुल हो जाएगा क्योंकि हमने ऑलरेडी प्रॉक्सी यूज कर चुकी। So this is it guys, I hope आपको पता चल गया होगा। कंप्लीट रूट मेंशन करोगे तो कॉर्स वाली एरर आएगी, नहीं करोगे तो नहीं आएगा, सिंपली आपको प्रॉक्सी यूज कर देना है। दिस इज इट, ठीक है। So guys this is it, आज इस वीडियो के लिए इतना ही, and I really hope guys आपके डाउट क्लियर हो गए होंगे रिगार्डिंग ए कॉर्स पॉलिसी, ठीक है। सो गाइस आपको आज का वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताना, एंड मेरे चैनल Thapa Technical को अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा। राइट साइड में रेड कलर का बेल आइकन एक घंटी दिखाई देगा, हिट कीजिए, क्लिक कीजिए ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। एंड कुछ भी डाउट हो तो बेफिक्र होकर नीचे कमेंट कीजिएगा, मैं आपकी जरूर हेल्प करूंगा। So till then guys, thank you so much, take care.
一江水弯弯。